नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल में। चैत्र नवरात्रि के दिन चुपचाप करें इन चार में से कोई एक उपाय, गरीबी घर का रास्ता भूल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, चैत्र नवरात्रि की आप सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। आपके लिए ये नया साल शुभ मंगलमय हो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं चैत्र नवरात्रि के इन नौ दिनों के अंदर अगर इन चार में से कोई एक उपाय कर लें तो साक्षात माता भगवती दुर्गा, माता लक्ष्मी जी आपके घर में वास करेंगी और गरीबी आपके घर का रास्ता छोड़ देगी। जी हाँ दोस्तों, साक्षात माता रानी की कृपा आपके ऊपर बरसेगी, खूब धन बरसेगा, ऐश्वर्य की प्राप्त होगी और आपकी सारी मनोकामनाएँ पूरी होगी, लॉटरी लग सकती है। दोस्तों, यदि आपके जीवन में किसी भी प्रकार की समस्या चल रही है, चाहे वह धन को लेकर हो या बिजनेस व्यापार को लेकर हो या नौकरी की समस्या हो या संतान को हो या स्वास्थ्य में या फिर पारिवारिक जीवन में यानी कुछ क्लेश, लड़ाई झगड़े को लेकर हो, यदि आपके जीवन में किसी भी प्रकार की समस्याएँ हैं तो आप निश्चित तौर पे इन नौ दिनों के अंदर चैत्र नवरात्रि के दिन आप इन चार में से कोई एक उपाय अगर कर लें तो जीवन में आपको धन संबंधित किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं रहेगी। खासकर धन की समस्या तो बिल्कुल आपकी दूर हो जाएगी और माता लक्ष्मी जी आपके घर में सदैव वास करेंगी। अगर आप रोडपति भी हैं तो करोड़पति होने में देर नहीं लगेगी। जी हाँ दोस्तों, आप इन उपाय को आजमा कर एक बार अवश्य देखिए, आपका जीवन खुशहाल हो जाएगा, श्रेष्ठ और अच्छा होगा। दोस्तों, यदि आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। और दोस्तों, आज चैत्र नवरात्रि का पहला दिन है, इसलिए आज माता शैलपुत्री का यानी दिन है, इसलिए विधि विधान से पूजा आराधना जरूर करें। नवरात्रि पर दो तरह की पूजाएँ होती हैं, एक सात्विक और दूसरी तांत्रिक। यदि आपके मन में कोई भी इच्छाएँ हो तो वह पूरी ना हो रही हो तो आप नवरात्रि के नौ दिनों के अंदर आपको इन चार में से कोई भी एक उपाय आजमा कर देख लेना चाहिए। माता रानी की कृपा आपके ऊपर अवश्य बरसेगी और आपके जीवन में अब माता रानी की कृपा अवश्य बरसेगी अगर इनमें से कोई भी एक उपाय करते हैं और आपका जीवन खुशहाल हो जाएगा। श्रेष्ठ और अच्छे परिणाम जरूर प्राप्त होंगे। दोस्तों, बस आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है कि आप जो भी उपाय करें सात्विक प्रभाव से करें, किसी को भी आप दंड दे लें, देने के लिए बिल्कुल ना करें, अपने फायदे के लिए किसी को नुकसान करने के लिए बिल्कुल ना दें। आपको माता रानी को प्रसन्न करके आप बहुत ही ज्यादा धनवान बन सकते हैं। खासकर माता लक्ष्मी जी को और भगवती दुर्गा जी को प्रसन्न करने के लिए चैत्र नवरात्रि का दिन बड़ा अच्छा माना जाता है। सच्चे मन से, शुद्ध हृदय से माता रानी का स्मरण करें और उनकी सच्ची आराधना करें, पूजा पाठ करें, कर्म पर भरोसा रखें और सच्चे मन से श्रेष्ठ परिणाम तभी प्राप्त होंगे जब आप पूरी मन से, मन तन से आप माता भगवती की पूजा आराधना करेंगे। माता रानी भगवती दुर्गा आपकी सारी समस्याएँ दूर करेंगी, आपकी सारी मनोकामनाएँ पूरी करेंगी। अगर आप रोडपति हैं तो करोड़पति होने में देरी नहीं लगेगी। पैसा इतना आएगा कि संभाल नहीं पाएँगे, गली गली आपको भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको इतना धन आ जाएगा कि आपको नौकरी करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी।
माता रानी आपको खूब धन संपदा देगी, यानी गरीबी आपका घर का रास्ता भूल जाएगी। आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि माता रानी के ऊपर सच्चे दिल से आपकी आस्था और विश्वास होना चाहिए, तभी आप इन उपायों को करें। आपके कर्म सच्चे होने चाहिए दोस्तों। आइए जानते हैं नवरात्रि के इन नौ दिनों के अंदर इन चार में से कोई भी आप एक उपाय कर लें तो मनचाहा वरदान आपको प्राप्त हो सकता है। दोस्तों चलिए जानते हैं सबसे पहला उपाय क्या है। नवरात्रि के प्रथम दिन से लेकर और नौ दिनों के अंदर आप क्या करें कि लगातार आप चाहें तो हनुमान चालीसा का भी पाठ कर सकते हैं। और हनुमान चालीसा का पाठ करने के बाद आप यथा योग्य यानी कि वहीं पर बैठ के, चाहे आप हनुमान मंदिर में बैठ के करें या चाहे तो आप माता जी के पास फिर आपको ये लक्ष्मी सूक्तम का पाठ करें। नहीं कर सकते तो आपको श्री सप्तमी का पाठ जरूर करना चाहिए। श्री सप्तमी का पाठ करने से जीवन की सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इससे सदैव आपके ऊपर माँ लक्ष्मी प्रसन्न रहती है, भगवती दुर्गा प्रसन्न रहती है। और आपको लगातार हनुमान जी के मंदिर में आप अगर हनुमान चालीसा का पाठ नहीं कर सकते तो हनुमान जी को मीठा पान जरूर चढ़ाएं। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी सारी मनोकामनाएं आपकी पूरी होंगी। लेकिन ध्यान रखें, आप इस दिन सात्विक मन से ही करें। दूसरा उपाय, यदि आपके ऊपर किसी ने कोई टोटका वगैरह कर रखा है और आपको लगता है कि धन नहीं रहा या मन नहीं लग रहा, नौकरी में मन नहीं लग रहा आपका, बार बार जाते हैं नौकरी करने और बार बार नौकरी छोड़ के आना पड़ता है, तो आपको क्या करना चाहिए? ये उपाय कर लेने से आपकी नौकरी स्थिर लगेगी और जीवन में आप खूब सारा धन कमाएंगे। क्या करें, नौ दिनों तक आप चाहे लगातार करें या नौ दिनों के अंदर भी कर लें, आप माता रानी के शाम सुबह, माता रानी के पास सुबह शाम घी का दीपक, गाय के घी का दीपक जरूर जलाएं और घी के दीपक में आप पांच लौंग जरूर डाल लें। जी हाँ दोस्तों, अगर ऐसा करते हैं तो जीवन में धन की कमी कभी नहीं होगी, आपकी धन संबंधी समस्याएं दूर हो जाएंगी और माता रानी पूरे साल जमकर पैसा बरसाएंगी आपके घर में। जी हाँ दोस्तों, अब दूसरा उपाय क्या करना है, यदि आपको लगता है कि आपके हाथ यानी सदैव निराशा लगती है तो आपको नौ दिन लगातार सूखे मेवे पांच प्रकार के आप जरूर आप अर्पित करें। चाहे आप किशमिश है, बादाम है, और इसमें आप कई तरह के ले सकते हैं, फल फूल भी ले सकते हैं। और खासकर आप यहाँ पर बादाम, किशमिश और यहाँ पर आपको काजू है, छुहारा है, इन सभी चीजों को आप जरूर अर्पित करें माता जी के पास। और देखिए, आपको हम बता दें, आपको चौथा उपाय करना है दोस्तों, आपको माँ को लाल चुनरी में पांच इलायची, पांच सुपारी और पांच लौंग बांध के अर्पित करना है। अपने सर से तीन बार उल्टे बार के माँ के चरणों में अर्पित करें, फिर देखें कैसे चमत्कार होता है, जीवन में धन की समस्याएं दूर हो जाएंगी। दोस्तों आपको एक उपाय और करना है, जब आप दीपक जलाते हैं तो दीपक में आप पांच लौंग डालते जरूर है, लेकिन पांच लौंग को अपने सर से तीन बार उल्टे बार के भी जलाएं, वो डाल दें उस दीपक में, तो इससे भी मन की मनोकामनाएं पूर्ण होती है।
आप चाहें तो माता रानी के पास आप इन नौ दिनों के अंदर तक आप किसी भी दिन, चाहे तो रेगुलर करें या डेली, आप चाहे तो माता रानी को लाल पुष्प ज़रूर अर्पित करें और लाल फल आप अर्पित करें। और खासकर अगर बेल बेल का फल मिल जाए अर्पित करें और उसका प्रसाद अगर आप ग्रहण करें तो जीवन में आपको धन की कमी कभी नहीं आएगी। माता रानी की सदैव आपके ऊपर कृपा बरसती रहेगी और जीवन में गरीबी आपके घर का रास्ता छोड़ देगी और इतना आएगा पैसा कि आप संभाल नहीं पाएँगे। तो दोस्तों, इन कोई भी उपाय आप कर सकते हैं। माता रानी को आप इस दिन चरण पादुका ज़रूर अर्पित करिए। इन नौ दिनों के अंदर चैत्र नवरात्रि के दिन अगर चरण पादुका माता रानी को आप अर्पित करते हैं और वही चरण पादुका अगर आप ले जाकर अपने यानी चाहे पूजा स्थान पर रख दें तो निश्चित तौर पे आपके घर में सदैव धन का आगमन होगा। माता लक्ष्मी जी स्थिर वास करेंगी, धन की कमी आपके घर से सदैव दूर हो जाएगी और छप्पड़ फाड़ के धन बरसेगा आपके घर में। आपके घर में कंगाली हमेशा के लिए दूर हो जाएगी और आप सुख, शांति, वैभव और धन संपत्ति सब कुछ आपके घर में वास करेगा। माता लक्ष्मी जी स्थिर वास करेंगे। तो दोस्तों, इस चैत्र नवरात्रि के दिन आप ज़रूर करें। दोस्तों, तेरह अप्रैल से लेकर 21 अप्रैल के बीच इस चैत्र नवरात्रि के नौ दिनों के अंदर इन चार में से कोई भी एक उपाय कर सकते हैं। इन चार में से कोई भी एक उपाय करके आप एक बार आजमा कर देखिए, जीवन में आप बहुत ज़्यादा सफल रहेंगे, जीवन में कामयाब हमेशा रहेंगे, कामयाबी आपके कदम चूमती चले जाएगी और खूब सारा पैसा आएगा। माता भगवती लक्ष्मी और माता भगवती दुर्गा की कृपा आपके घर में सदैव वास करेगी। जीवन में कभी भी आप हार नहीं मानेंगे, शत्रु विरोधी हो या चाहे कोई भी हो, चाहे कोई कितना भी किया करा दो, सबसे आप पार पर जाएँगे और जीवन में आप धन संपत्ति अर्जित करते हुए आगे बढ़ेंगे। बिज़नेस व्यापार में तेज़ी आएगी, नौकरी आपकी जल्द लगेगी, वैवाहिक जीवन सुखमय रहेगा और जिनका विवाह नहीं हो रहा वो ज़रूर उपाय करें। विवाह जो जिनका नहीं हो रहा है वो लाल चुनरी ज़रूर अर्पित करें और लाल चुनरी अर्पित करके पाँच सुपारी ज़रूर अर्पित कर दे माता जी को, तो जल्द विवाह के योग भी बनेंगे। दोस्तों, कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय माँ दुर्गे अवश्य लिखें और जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करिए। जय माँ भगवती दुर्गे।